ये है iQOO 9T, इसमें पचास हजार रुपए में स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन वन आपको देखने को मिलता है, बिल्कुल लेटेस्ट वाला। इवन कैमरा सिस्टम भी अलग सा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर में ट्वेंटी एक्स जूम वगैरह लिखा हुआ है। फोन की बात करें तो बैक साइड में कुछ इस तरह का लुक निकल के आता है। ये पूरा जो पैनल है वो ग्लास का आपको देखने को मिलता है। इधर में आपको हल्की सी मैट फिनिश मिलती है, बट इवन ये चमकती भी है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइट पड़ रहा है ना इसके ऊपर में, तो ये हल्का सा ग्लो करती है, स्पार्कल जैसा आपको लुक आता है। इवन एक्स एटी प्रो में भी कुछ इसी टाइप का बैक था। एंड जो कैमरा बम भी है यहाँ पे आप देख सकते हैं वो एक्स एटी प्रो जैसा ही बड़ा सा है। एंड यहाँ पे आपको स्क्वायर शेप कैमरा बम देखने को मिलता है। और इधर में आपको थोड़ा सा कार्बन फाइबर डिजाइन भी देखने को मिलता है। इवन फोन पतला सा है और जो फोन की फ्रेम है वो पूरी आपको मेटल की देखने को मिलती है। बटन्स वगैरह सब कुछ ब्लैक्ड आउट है, पावर बटन पर हल्का सा टेक्सचर बना हुआ है। एंड ओवरऑल इस फोन का इन हैंड फील काफी अच्छा लगता है, मतलब प्रीमियम वाइब देता है इस glass back and metal frame के साथ में। इवन ब्लैक के अलावा एक व्हाइट कलर भी आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको हल्का सा बीएमडब्ल्यू की स्ट्राइप्स देखने को मिलती है। पर्सनली मुझे ब्लैक कलर काफी अच्छा लगा, काफी प्रीमियम और मिनिमल सा लुक देता है ये। इधर सामने में एक 120 हर्ट्ज E5 AMOLED display आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे जो बेजल्स वगैरह है वो काफी हद तक पतली है, स्लाइट सी बिल्कुल चेन आपको मिलती है नीचे में, इतनी बड़ी नहीं है। ओवरऑल स्क्रीन काफी बड़ी सी है, 6.78 इंचेस का इसका साइज है। Gaming वगैरह के लिए काफी तगड़ी रहेगी। ब्राइटनेस वगैरह की बात करें तो यहाँ पे भाई 1500 नीट्स तक पीक ब्राइटनेस आपको मिलती है। एंड डेफिनेटली यार काफी ब्राइट सा डिस्प्ले है, आउटडोर वगैरह के लिए काफी अच्छा रहेगा। और इधर में 120 हर्ट्ज के साथ में 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग है। यहाँ पे अगर बैटरी की बात करें तो 4700 mAh की बैटरी मिल जाती है। एंड उसी के साथ साथ अगर चार्जर की बात करें तो वो भी हम चेक करते हैं बॉक्स में कौन सा वाला आता है। और इधर में आपको एक 120 वॉट्स का फ्लैश चार्जर मिल जाता है और डेफिनेटली काफी बड़ा की बड़ा चार्जर है, भारी सा। एंड इवन जो केबल भी आती है इसके साथ में काफी मोटी सी है, क्योंकि 120 वॉट्स इसको कैरी करना है। और मैंने खुद टेस्ट करके देखा है इस चार्जर के साथ में ये कुछ 11 मिनट्स में 50% तक चार्ज हो जाता है। और बॉक्स के अंदर में 3.5mm adapter दिया है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हेडफोन जैक नहीं दिया हुआ है। इवन साथ में एक ट्रांसपेरेंट सा सिलिकॉन का बैक कवर भी मिलता है, क्वालिटी ठीक ठाक सी है। फोन के यूआई की बात करें तो इधर में आपको फन टच ओएस देखने को मिलता है। इवन जितने भी जेस्चर्स वगैरह है वो काफी स्मूथली काम करते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई इसके अंदर में। इवन ब्लोटवेयर्स भी थोड़े कम है, बट स्टिल सर्च वाला ऑप्शन खोलने के बाद में आपको ये फालतू के सजेशंस देते रहता है, ये ऐप इंस्टॉल कर लो, वो ऐप इंस्टॉल कर लो, जिससे यूआई थोड़ा कम क्लीन लगता है। एंड ये चीज थोड़ी सी एक्सपेक्टेड भी है, क्योंकि पचास हजार के प्राइस में आपको इसमें स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन वन मिलता है, जो यूजुअली फ्लैगशिप्स में आता है। तो ऐसे में कंपनी थोड़ी मोड़ी जैसे ब्लोटवेयर ऐप्स, सजेशंस वगैरह देके पैसे रिकवर करती है, ताकि थोड़ा तगड़ा वाला चिपसेट इसके अंदर में डाल पाए। अभी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे बीजीएमआई के अंदर में आप देख सकते हैं स्मूथ के ऊपर में आपको बिल्कुल एक्सट्रीम फ्रेम रेट देखने को मिलता है। अब जैसे इसका नाम 90 है, वैसे यहाँ पे 90 एफपीएस फिलहाल तो आए नहीं है। एंड मुझे जहां तक लगता है इतने जल्दी 90 एफपीएस आएगा भी नहीं, क्योंकि अभी बीजीएमआई बैन अनबैन होते रहता है। बट स्टिल यहाँ पे अल्ट्रा एचडी के अंदर में आपको अल्ट्रा फ्रेम रेट देखने को मिलता है। एंड इसी पे गेम खेल के देखते हैं ताकि मैक्सिमम प्रेशर पड़े और देखते हैं किस तरह से गेम में चलाता है। और यहाँ पे हमारा गेम चालू हो चुका है। एंड जो डिस्प्ले का साइज है वो काफी बड़ा की बड़ा है, एंड जो Gaming एक्सपीरियंस है वो काफी तगड़ा हो जाता है इस कारण से। बंदे उड़ा दिए फटाफट और उड़ाते हैं भाई, रेड ड्रॉप लूट लिया जाए भाई, मेरा ही बंदा मेरे को उड़ा रहा है इधर मेरे।
एंड इवन यहाँ पे अल्ट्रा एचडी में भी खेलने के बाद में मुझे कोई इतना लैग महसूस नहीं हुआ। हल्के फुल्के फ्रेम ड्रॉप जरूर होता है बट स्टिल इतना कोई सिग्निफिकेंट लैग नहीं है इसके अंदर में। इवन यहाँ पे मैंने एक चीज और देखी कि एचडीआर पे भी एक्सट्रीम फ्रेम रेट आपको मिलता है, बट स्टिल इसमें अगर 90 एफपीएस रहता तो और भी मजा आ जाता, क्योंकि iQOO Neo 6 जैसे फोन इससे कम प्राइस में आपको 90 एफपीएस Gaming करा देते हैं। मे बी फ्यूचर में आगे में अपडेट्स के थ्रू इसमें आ जाए। इवन जो लोग Gaming करने का सोच रहे हैं वो लाइव Streaming वगैरह भी करने का सोच रहे होंगे। और ये है मेरे पास में Elgato का H D sixty S capture card, वो भी हम लगा के चेक करते हैं इसमें। सो इधर में मैंने type C to H D M I adapter ला लिया है और ये इसके अंदर में इस तरह से लग जाएगा और ये टाइप सी वाला एंड इधर में कनेक्ट हो जाएगा। इधर में यूएसबी तो डिटेक्ट हो गया है बट स्टिल इधर ओबीएस के अंदर में कोई भी सिग्नल ये नहीं दिखा रहा है। और थोड़ी सी टेस्टिंग करने के बाद में पता चला कि ये यहाँ पे जो इस फोन के अंदर में यूएसबी है वो यूएसबी 2.0 है, यूएसबी 3.0 नहीं है जिससे एचडीएमआई आउटपुट आए। तो ऐसे में Streaming करने के लिए फोन सही नहीं रहेगा क्योंकि इससे एचडीएमआई आउटपुट आपको नहीं मिलता है। और ये चीज मुझे थोड़ी डिसअपॉइंटिंग लगी कि पचास हजार देने के बाद में भी यहाँ पे यूएसबी 3.0 नहीं है, बल्कि आईफोन 12 जैसे फोन जो 50,000 के रेंज में ही आते हैं वो यूएसबी 3.0 आपको दे देते हैं। तो ऐसे में अगर आप Streaming करने का सोच रहे हैं तो आपने बाकी फोन ही कंसिडर करना चाहिए। अभी अगर इस फोन के कैमरा सिस्टम की बात करें तो इधर में आपको 50 मेगापिक्सल GNV camera sensor देखने को मिलता है, साथ ही साथ एक ultra wide and even telephoto भी है जो 20x तक जूम कराती है। तो ओवरऑल फोटोज जो है वो काफी सैचुरेटेड एंड कॉन्ट्रास्टी से आ रहे थे एंड जो क्लैरिटी भी है वो काफी अच्छी आ रही थी। बट जहां बात आती है इंडियन स्किन टोन्स की ह्यूमन सब्जेक्ट्स पे, तो ये सब कुछ गोरा गोरा सा कर दे रहा था एंड व्हाइट व्हाइट सी स्किन ये मेरी लग रही थी। इवन इधर में एक 13 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड भी आपको देखने को मिलती है एंड फोटोज कुछ इस तरह की ये निकालती है। क्लैरिटी वगैरह तो काफी अच्छी है बट हल्का सा कलर शिफ्ट आपको देखने को मिलेगा लेंसेज में शिफ्ट करने के बाद में। इवन यहाँ पे एक 20x तक जूम करने वाली 2x telephoto lens भी आपको मिल जाती है जो आपको वन प्लस टेन टी वगैरह में नहीं मिलती। वैसे फोटो में इतनी क्लैरिटी नहीं थी 20x के ऊपर में, बट स्टिल ये सॉफ्टवेयर के थ्रू फोटोज को काफी हद तक क्लियर कर दे रहा था। इवन अगर आप नॉर्मली 2x पे पोर्ट्रेट शॉट्स वगैरह भी लेते हैं तो कुछ इस तरह के फोटोज निकाल देता है। अगर वीडियो की बात करें तो 4K 60 FPS तक आप वीडियो मैक्सिमम शूट कर पाएंगे। बट एक चीज मुझे थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग लगी कि इधर में आप जो है वो बस मेन कैमरा से ही 4K 60 में वीडियो ले पाएंगे। जो अल्ट्रा वाइड है उसमें 4K 60 FPS आपको नहीं मिलता। इवन 1080p 60 FPS में भी अल्ट्रा वाइड अवेलेबल नहीं है, बट जैसे ही मैं 1080p 30 FPS करूंगा तो आप अल्ट्रा वाइड के थ्रू वीडियो ले पाएंगे। और इतना सब फ्लैगशिप स्पेक्स रहने के बाद में अल्ट्रा वाइड में भी 4K 60 FPS दे देते तो और मजा आ जाता है। एंड ओवरऑल कैमरा सिस्टम काफी अपीलिंग हो जाता। मेन कैमरा में OIS आता है एंड EIS के साथ में मिलकर इस जो स्टेबलाइजेशन है वो कुछ इस तरह का दे देता है एंड ओवरऑल फुटेज काफी स्मूथ सी आ जाती है। और वही अगर अल्ट्रा वाइड की बात करें तो 1080p 30 FPS में कुछ इस तरह की ये वीडियो निकाल देता है। ओवरऑल कलर बैलेंस वगैरह काफी अच्छा है वीडियो का, आप देख ही सकते हैं सैंपल के अंदर में। और कुल मिला के अगर कहा जाए तो इस फोन में स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 के साथ में जो आपको 1 मिलियन के भी ऊपर का N to to score देती है, काफी एक तगड़ी परफॉर्मेंस आपको मिलेगी। और साथ ही साथ कैमरा सिस्टम भी काफी डिसेंट सा है। एक और चीज काफी डिसेंट सी है वो है MostTechy की सब्सक्राइब बटन।